नमस्ते दोस्तों, तो आज हम excel में टेबल कैसे लिखेंगे इसके बारे में देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए हमारे पास कुछ टेबल बनाकर मैं रेडी रखा हूँ। यहाँ से यहाँ पे हम सबसे पहले ऊपर लिखते हैं वन और इसके नीचे लिखेंगे वन और उसके बाद यहाँ पे इक्वल प्रेस करेंगे। उसके बाद ऊपर वाले को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे, इसे मल्टीप्लाई का साइन दिए, फिर ऊपर वाले को सिलेक्ट करेंगे। मीन्स पहले इस नीचे वाला जो वन वन लिखे थे उसको दोनों को नंबर वाइज करके मल्टीप्लाई करके एंटर कर देंगे। अब हमारा वन वन और वन हो गया। अब वन के आगे लिखेंगे टू थ्री। अब इसको हम ड्रैग कर देते हैं, इसको नीचे ले लेते हैं। ये लीजिए, ये टेन तक आ गया। अब इसके यहाँ पे यहाँ आगे हम लोग वन लिखे हुए हैं तो यहाँ पे भी टू लिखते हैं और यहाँ पे लिखेंगे थ्री। उसके बाद इसको भी पकड़ के हम ड्रैग करेंगे, तो इस यहाँ से लीजिए, ये यहाँ तक टेन हो गया, two three four five six seven eight nine ten, ठीक है। अब यहाँ तक का काम हमारा हो गया। अब इसको थोड़ा सा, अब इसको हम पूरे को एक साथ सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे हम सिलेक्ट कर दिए। अब सिलेक्ट करने के बाद हमें जो है जाना है डेटा टैब में। यहाँ पे देखिए ऊपर मेन्यू बार में हमें डेटा मिलेगा, डेटा पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे हमें मिलेगा ये what if an analysis, what if analysis, यहाँ पर हम क्लिक करते हैं। ये देखिए यहाँ पे क्लिक किए, अब यहाँ पे हमें मिला डेटा टेबल, इस पर क्लिक करते हैं। अब ये पूछ रहा है कि रो इनपुट सेल, कौन सा सेल यहाँ पे आपको डालना है, तो हम ये पहला नंबर ले लेते हैं। उसके बाद फिर कॉलम इनपुट सेल, यहाँ पे क्लिक करते हैं और ये दूसरा नंबर ले लेते हैं। अब बस इसको ओके कर देते हैं और देखिए हमारा ये पूरा टेबल लिख के रेडी हो गया। ये हो गया टू का टेबल और उसके आगे टू का, थ्री का, फोर का जो भी टेबल चाहिए हमको वो बन के रेडी हो गया है। अब अगर मान लीजिए यहाँ पे टू के बदला हमें कुछ और लेना है, टू से टेन तक यहाँ पे हो गया, अगर यहाँ पे हमें लेना है इलेवन तो इलेवन लिखिए और एंटर मार दीजिए, तुरंत हो जाएगा। यहाँ ट्वेल्व और एंटर करिए, देखिए ये पूरा चेंज हो जाएगा। यहाँ पे थर्टीन, ऐसे ही हम फोर्टीन कर लेते हैं, फिफ्टीन का भी कर लेते हैं, सिक्सटीन और यहाँ पे सेवनटीन, यहाँ एटीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, eighteen, nineteen, यहाँ पे हम नाइनटीन कर लेते हैं। ऐसे ही अगर हमको ट्वेंटी करना है तो यहाँ ट्वेंटी करिए, बस वैसे ही होके रेडी हो जाएगा। और एक ऑप्शन है और एक और ट्रिक है, इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पे हम एक कॉलम को अभी सिलेक्ट करते हैं जहाँ पे हमें जो है ये रखना है। मान लीजिए इसे हम जो है इस कलर से इस सेल को कलर कर दिए। उसके बाद यहाँ से हमें लिखना है वन टू थ्री। अब इस वन टू थ्री को हमें ड्रैग करके नीचे तक लेके आना है। ये लीजिए नीचे तक आ गए। इसको जरा एडजस्ट एडजस्ट कर दिए हम, नो फील दे दिए। अब यहाँ पे हम उस वन के आगे क्लिक किए हैं और इक्वल कीबोर्ड में इक्वल बटन प्रेस किए और ये जो कलर किए थे उसको सिलेक्ट करेंगे। ये देखिए सिलेक्ट हो गया। सिलेक्ट होने के बाद हम इसे लॉक कर देंगे। F four F four press करके इसे लॉक करते हैं। देखिए एफ फोर प्रेस कर दिए, लॉक हो गया और मल्टीप्लाई का साइन किए और ये वन को मल्टीप्लाई कर दिए और इसको भी, इसको लॉक करने की ज़रूरत नहीं है, बस फर्स्ट को लॉक कर दिए। उसके बाद हम एंटर कर देते हैं और यहाँ पे हो गया जीरो। इस जीरो को पकड़ के हम ड्रैग कर दिए नीचे तक। अब हम यहाँ पे मान लीजिए टू प्रेस करते हैं तो देखिए टू का टेबल रेडी हो जाएगा। फाइव प्रेस कर दिए तो फाइव का टेबल रेडी हो जाएगा। यहाँ पे सिक्सटीन लिख दिए तो सिक्सटीन का टेबल राइट, राइट हो जाएगा। तो इस तरह से फर्स्ट तो हम ये वाला ऑप्शन देख लिए कैसे होगा और दूसरा ये वाला ऑप्शन हम देख लिए कैसे होगा। तो I hope ये दोनों ऑप्शन आपको अच्छा लगा होगा। तो ये दोनों जो है बहुत ही कारगर है, एक बार ऐसा करके आप भी जो है ट्राई कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.